हेलो गाइस, तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे BA second year 4th semester BSc के मैथमेटिक यानी कि मैथ का आंसर की। तो जिन लोगों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को देखिएगा और इसके पहले वाले वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिए। यानी कि इसके पहले हमने बीए के सब्जेक्ट के जितने भी हैं, यानी जितना हमसे हो सका उतना आंसर की हमने आपको बताया है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताया है। तो यह मैथ का क्वेश्चन है, यानी कि मैथ का आंसर की है BA second year 4th semester. तो आ, इसमें यानी कि आपको हम आंसर बताएंगे कौन सा आंसर सही है और कौन सा आंसर गलत है। यदि आपको कोई भी आंसर गलत लगे इस वीडियो में तो आप उसका आंसर बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जिनका पेपर कोड यानी Booklet-Code(D) है तो उनको मिलाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, और जिनका ए बी और सी है उनको दिक्कत होगी, मतलब क्वेश्चन सेम रहेगा, बस इधर उधर रहेगा। तो चलिए क्वेश्चन को बताते हैं हम। तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, यदि आ, मतलब पहले वाले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, यल की दिया है, यल लंबाई की एक सर्वांगसम जंजीर को एक ही क्षैतिज रेखा में स्थित दो बिंदुओं ए तथा बी से लटकाया गया है। यदि ए पर तनाव निम्न बिंदु पर तनाव का दो गुना है तो फैलाव ए बी होगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इस ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर होगा, यानी कि एल बटे under root three log two plus under root three, यानी कि ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर एक लघु विस्थापन के दौरान एल लंबाई के एक लचीले दंड के उछाल टी द्वारा किया गया आभासी कार्य है, तो कौन है, T L T rho L, ठीक है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस यदि कोई भी आंसर आपको गलत लगे तो आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर बता सकते हैं। अ, किसी चिकने समतल जिसके संपर्क में पिंड है कि प्रतिक्रिया बल आर के द्वारा किया गया आभासी कार्य क्या होगा, शून्य होगा। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा, यदि एक निश्चित क्षैतिज समतल से ऊपर एक पिंड के गुरुत्व केंद्र की ऊंचाई जेड है तो जेड है तथा Z is equal to F bracket में जीरो है तो स्थायी साम्यावस्था के लिए क्या होगा, तो D square Z D square Z बटे में डी थीटा स्क्वायर, और फिर यहाँ पर दिया गया है लेस देन बराबर दिया गया यहाँ पर लेस देन अंडर स्कोर जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर होगा। और एक अर्धगोला समान त्रिज्या के एक गोले पर साम्यावस्था में विराम में इस प्रकार है कि अर्धगोले को वक-, वक्रतल गोले पर विराम में है, यह साम्यावस्था है अस्थायी है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। तो गाइस जो भी आंसर आपको गलत लगे उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अस्थायी साम्यावस्था में पिंड की स्थितिज ऊर्जा होती है न्यूनतम होती है।
और यहाँ पर दिया गया है रेंच आर डैश के की पिच बराबर क्या होगा, के बटे में आर। ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पिंड के बिंदु ओ पर कार्यरत बल निकाय X Y Z L M N को एकल परिणामी बल में समान्वित किया जाता है यदि और केवल यदि तो L X plus M Y plus N Z equal to zero तथा X square plus Y square plus Z square equal to zero. Option number पहला इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, एक बल निकाय के साम्यावस्था की शर्त क्या होती है, आर इक्वल टू जीरो और जी इक्वल टू जीरो। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। तो गाइस यह वीडियो उनके लिए खास है और जिन कॉलेजों का अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है, BSc 4th Semester Mathematics का एग्जाम नहीं हुआ है, तो उनके लिए यह मॉडल पेपर सिद्ध होगा और जिनका हो गया है तो वो अपना आंसर मिला लें यदि आपको क्वेश्चन सेम दिखता है तो। और सरल सरल रेखा जिसके अनुरूप एकल बल कार्य करता है, जब इस, इसके पिच के साथ साथ विचार किया जाए तो इसे कहते हैं स्क्रू कहते हैं, स्क्रू कहते हैं। ऑप्शन नंबर क्या है दूसरा इसका राइट आंसर है। एक दिए हुए बल निकाय को दो बलों द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है, केवल दो प्रकार से प्रतिस्थापित किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि two plus two P X plus में Q X square equal to zero तो अवकल समीकरण डी स्क्वायर वाई बटे D X square plus P D Y बटे D X plus Q Y equal to zero का एक हल है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर पहला Y equal to E X यानी ई पावर एक्स। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि y is equal to E power x अवकल समीकरण डी स्क्वायर वाई बटे D x plus P D Y बटे D x plus Q Y is equal to zero का एक हल है तो one plus P plus Q is equal to zero. Option number पहला इसका राइट आंसर है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा फलन का अवकल समीकरण है। तो इसका कौन सा अवकल समीकरण है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा y is equal to E power two x होगा। ठीक है, आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा फलन अवकल समीकरण है, यानी कि अवकल समीकरण के हल के पूरक फलन का एक भाग है, मतलब इसके एक पूर्ण फलन का भाग है, तो कौन है, इसका राइट आंसर है y is equal to x. Option number दूसरा इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, यदि y is equal to x square तो इतने बराबर का हल है जो इसका पूर्ण हल है, तो इसका राइट आंसर क्या है, y is equal to C one, C one और क्या दिया है x plus C two x cube दिया गया है। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है।
अवकल समीकरण इतने बराबर का प्र, प्रसामान्य रूप है, तो इसका प्रसामान्य रूप कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है डी स्क्वायर भी बटे d x square minus six v is equal to e power x. Option number दूसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस जो भी आंसर आपको गलत लगे आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर बता सकते हैं, और यदि आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम चैनल Aman Gkains से जुड़ना पड़ेगा। अवकल समीकरण d square x square d square y बटे d x square plus x d y बटे d x minus y equal to zero का हल है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है प्र, प्राचल विचरण विधि से अवकल समीकरण इतने को हल करने पर राक्सियन का मान कितना आएगा? दो आएगा। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। यदि अवकल समीकरण इतने बराबर में पी जीरो ए बराबर नहीं है जीरो तो ए मतलब यक्स इक्वल टू ए कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर है एक वचन बिंदु कहलाता है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यदि यहाँ दिया है ब्रैकेट में वन माइनस एक्स स्क्वायर फिर ब्रैकेट के बाहर वाई और यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कामा दिया गया है माइनस टू एक्स फिर कॉमा, ठीक है, और एन फिर n plus one is y equal to zero है, तो इस मतलब यह क्या है, तो यह कौन सा समीकरण है? तो इसका राइट आंसर है यह वेल्सेल समीकरण है। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है समीकरण इतने बराबर है वेल्सेल समीकरण जिसकी कोटि है, कितनी कोटि है? दो। ऑप्शन नंबर क्या है दूसरा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर दिया है यदि एन विषम है तो P n equal to zero का मान कितना होगा? माइनस वन होगा। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यह है यहाँ पर एक सवाल दिया गया है, यहाँ पर मतलब इसके बराबर है तो मतलब इसके बराबर क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या है? यहाँ पर वन बाई थ्री है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। यदि पी एन ब्रैकेट में एक्स प्रथम प्रकार का लीजेंडरी बहुपद है तो यहाँ पर दिया है और इतने का मान क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है दूसरा इसका राइट आंसर है, यानी कि टू बटे टू एन प्लस वन होगा। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर दिया गया है समाकलन one by one P one n square d x का मान कितना होगा? N by two n plus one. Option number तीसरा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर दिया गया है पी एन एक्स के लिए रोड्रिक्स सूत्र है, तो इसका राइट आंसर क्या है? पी एन बराबर एक्स, यहाँ पर दिया गया है one by n two n d n बटे D N D x N फिर एक्स स्क्वायर माइनस वन, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है।
समाकलन वन बटे माइनस वन, समाकलन वन फिर minus one x power four P six, यहाँ पर ब्रैकेट में एक्स डी एक्स का मान कितना होगा, मैं वन होगा। ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। समाकलन यहाँ पर दिया गया है का मान कितना होगा, यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर होगा जीरो। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि जे एन ब्रैकेट में एक्स प्रथम प्रकार का बेल्सन फलन है तो J minus one by two का मान कितना होगा, तो इसका राइट आंसर है और रूट में ब्रैकेट फिर रूट में अंडर रूट में टू बटे यहाँ पर दिया गया है फाइव बटे एक्स, ठीक है, five x cos x, option number दूसरा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर जे वन बराबर है, यानी कि यह जो दिया गया है सवाल यह किसके इक्वल है, दिया गया है जे वन के इक्वल है। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, तो ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। और आगे क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है एक सवाल दिया गया है, मतलब यह पूछ रहा है कि किसके बराबर है, तो किसके बराबर है, लॉग माइनस वन एक्स के बराबर है। ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर यह एक सवाल दिया गया है, यानी कि एक समीकरण दिया गया है, ये पूछ रहा है कि यह किसके बराबर है, तो इसका राइट आंसर है e to power minus x के बराबर है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। यदि z equal to f bracket में x square minus y square का आंशिक अवकल समीकरण वाई टू पी, हाँ क्या दिया गया है, y alpha p plus x q दिया गया है, फिर इक्वल टू बीटा को संतुष्ट करता है, तो अल्फा और बीटा का मान कितना होगा, तो इसका राइट आंसर है वन वन होगा। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पी डी ई बराबर का हल यक्स यहाँ पर alpha minus y beta equal to f square minus y z square हो तो अल्फा बीटा का मान कितना होगा, टू कामा थ्री होगा। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यदि पी डी ई बराबर इतना दिया गया है का हल है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। यहाँ पर दिया गया है यदि पी डी ई बराबर x plus z p plus z plus x q equal to x plus y द्वारा दिए जाने वाले दिया है तलकुल पर लंबवत तलकुल का समीकरण है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर है। यदि कारप कारपिट विधि से P D E Q equal to three P square का हल z equal to a x alpha plus three a square y beta plus b है तो अल्फा बीटा का मान कितना होगा, तो इसका राइट आंसर है वन वन होगा।
यहाँ पर P D E P Q equal to one का हल है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। यहाँ पर दिया गया है यदि पी डी ई बराबर Z equal to P X plus A Y plus P Q का पूर्ण हल है तो यहाँ पर इसके बराबर है तो अल्फा बीटा का मान कितना होगा, तो इसका राइट आंसर है वन वन, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि इतने बराबर पी डी ई बराबर P E D Z equal to इतना दिया गया है तो विचित्र हल है, तो इसका विचित्र हल क्या है, Z equal to X Y. यदि पी इक्वल टू इतना दिया है और यस बराबर इतना, टी बराबर इतना, ठीक है, यानी कि पी बराबर इतना दिया गया है, क्यू बराबर इतना, आर बराबर इतना, यस बराबर इतना, टी बराबर इतना, ठीक है, तो पी डी ई में R plus T plus two S का इक्वल टू जीरो का व्यापक हल होगा, तो कितना होगा, तो ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पी डी ई बराबर इतना दिया गया है का विशेष समाकलन है, तो इसका विशेष समाकलन कौन सा है, ऑप्शन नंबर तीसरा one by twenty five is two E के power two X plus three Y. और नेक्स्ट क्वेश्चन है पी डी ई बराबर यहाँ पर दिया गया है इस इतना, तो इसका हल क्या होगा, तो यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। Next question P D E T plus S plus Q equal to का हल कितना होगा, तो ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इसमें हम आपको आंसर बताने का प्रयास कर रहे हैं, यदि कोई भी आंसर आपको गलत लगे तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और अपना ओपिनियन दे सकते हैं। बाकी यदि आपको इस वीडियो में कोई गलती दिखे तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। पी डी ई बराबर इतना दिया गया है, मतलब पूछ रहा है, तो इसका विशेष समाकलन क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया है पी डी ई बराबर इतना दिया गया है, यानी कि पी डी ई बराबर यहाँ दिया गया है और इसका हल पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर क्या है, पहला इसका राइट आंसर है। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का राइट आंसर क्या है, यदि P D E R equal T का व्यापक हल इतना है तो अल्फा बीटा का मान कितना होगा, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है वन वन होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। आंशिक अवकल समीकरण यहाँ पर U double X plus U double Y equal to U double Z है, तो यह क्या होगा, अतिपरवलयी होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर दिया गया है P D E comma R square plus two S minus T square equal to zero की कोटि है, कितना है, टू है, ऑप्शन नंबर क्या है, दूसरा इसका राइट आंसर है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा रैखिक नहीं है? तो ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर, यह क्या है, रैखिक नहीं है। केंद्रीय कक्ष R equal to A cos theta के लिए केंद्रीय बल का नियम है, तो क्या है? तो ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर, यह केंद्रीय बल का नियम है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समतलीय वक्र में गतिमान एक कण का अभिलंबीय त्वरण है, तो इसका राइट आंसर है बी स्क्वायर बटे रो, ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर है। यदि किसी कण के वेग में वेग त्रिज्या के तरफ एक त्रिज्या के लंबवत सिग्मा आर, ठीक है, तथा माइक्रोथीटा दिया गया है, माइक्रोन थीटा है, तो इसके पथ का मान कितना होगा? यानी कि यहाँ पर लंबवत इतना दिया है तथा इतना दिया है, तो इसके पथ का समीकरण क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर कौन सही है? ऑप्शन नंबर इसका यहाँ पर दूसरा सही है, यानी कि theta is equal to A E minus B बटे आर स्क्वायर. बस आप सबके डिमांड की वजह से हम इस मैथ का यानी BSC का वीडियो बना रहे हैं, तो अगली बार से पूरी कोशिश रहेगी कि अच्छे से अच्छे मतलब बताया जाए, आपको हल के साथ बताया जाए। एकल एक समतलीय वक्र पर एक समान वेग से गतिमान बिंदु का त्वरण है, तो कितना है? ऑप्शन नंबर क्या है इसका? पहला इसका राइट आंसर है। यदि एक कण वक्र R equal to A E M theta पर ए ई के पावर एम थीटा पर एक समान वेग भी से गतिमान है, तो इसका अनुप्रस्थ वेग कितना होगा? तो इसका अनुप्रस्थ वेग होगा बी बटे वन प्लस अंडर रूट में one plus M square. Option number तीसरा इसका राइट आंसर है। यदि एक बिंदु चक्रज S equal to four A sine इतना दिया गया है तो वेग से निरूपित करता है, तो इसकी परिणामी त्वरण किसी बिंदु पर है, तो किस बिंदु पर है? ऑप्शन नंबर चौथा है इसका राइट आंसर, यानी कि वी स्क्वायर बटे में अंडर रूट में सोलह A square minus S square. आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एस एच एम ये दिया गया है इतना, तो आवर्तकाल टी के लिए सूत्र क्या होगा? तो T is equal to two two pi बटे रूट में क्या दिया है, माइक्रोन दिया गया है। यदि S M S H M S H M के केंद्र से यानी एस एच एम में केंद्र से कितनी दूरी पर कण वेग महत्तम वेग का आधा होगा, जहां ए आयाम है। ऑप्शन नंबर कौन सा ही है? ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है, प्लस माइनस ए रूट में टू बटे में टू।
यदि एस एच एम में एक सरल रेखा गतिमान एक कण का विस्थापन इतना है, यानी कि इतना से दिया जाए तो इसका आवर्तकाल कितना होगा? टू पाई बटे एन होगा। तो गाइस आपको कमेंट बॉक्स में बताना है पाई का मान कितना होता है, और रूट थ्री और रूट टू का मान भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। और जिन लोगों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें। जब एक कण को एक वक्र या समतल पर गति करने के लिए बाध्य किया जाए तो कण की यह गति कहलाती है, क्या कहलाती है? व्यवरुद्ध गति कहलाती है। ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। दिया गया है यहाँ पर एक भारी कण को एक अविन्ताय हल्की डोरी से एक सिरे से बांधा गया है तथा डोरी का दूसरा एक सिरा निश्चित बिंदु से बंधा है। कण को वृत्त पूरा करने के लिए निम्नांकित पर प्रक्षेप वेग से कम वेग होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर है फाइव ए जी, रूट में फाइव ए जी, ये डोरी की लंबाई है। ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर है। यहाँ पर दिया गया है केंद्रीय कक्षा का अवकल समीकरण क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केंद्रीय कक्षा का पेंडल रूप क्या है, तो ऑप्शन नंबर क्या है दूसरा इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही आंसर है। यह केंद्रीय कक्षा का पेंडल पेडल रूप है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है, लगा लीजिए। तो गाइस हम आपसे बार बार कह रहे हैं, यदि आपका को, कोई आंसर गलत लगे तो आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर बता सकते हैं, लेकिन आपका आंसर सही होना चाहिए। यदि केंद्रीय बल का केंद्र नाभिक हो तो परवलयी कक्षा हेतु केंद्रीय बल का नियम है, तो कौन है? पी इक्वल टू यहाँ पर दिया गया है, ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक कण विरामावस्था से गुरुत्व के अधीन गुरुत्व अचर यानी कि एक प्रतिरोधी माध्यम में गिरता है जिसका प्रतिरोधी बल माइनस एम के we square है तो इसका टर्मिनल वेग होगा, तो इसका टर्मिनल वेग होगा रूट में जी अपान के। ऑप्शन नंबर क्या है दूसरा इसका राइट आंसर है। यदि एक कण को यू वेग से एक प्रतिरोधी माध्यम में जिसका प्रतिरोध माइनस के एम के वी है तो प्रा-, प्राक्षिप, प्राक्षिप्त किया जाता है तो इसका टर्मिनल वेग क्या होगा? जी बटे के। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। बिंदु आर थीटा और यहाँ पर दिया गया है एक कण पर एक कण है, यानी कि बिंदु इतने पर एक कण का वेग कितना होगा, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर इसका दूसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ।
यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक कण के चिकने गोले पर दबाव के अलावा बिना किसी बल के अधीन गति करता है तो D square D T D square theta बटे डी टी स्क्वायर बराबर कितना होगा? यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन नंबर दूसरा क्या है? सत्य है। प्रत्येक ग्रह एक वृत्त दीर्घवृत्त प्रदर्शित करता है, यह कथन क्या हमारा सत्य है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान रज्जु वक्र का नैज समीकरण क्या है? तो ऑप्शन नंबर क्या है? तीसरा इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। तो एक समान रज्जु वक्र के आकार में लटकते हुए डोरी के किसी बिंदु पर तनाव बदलता है, उस बिंदु की क्या होगी? उस बिंदु को, उस बिंदु की क्या होगी? स्पेन के ऊपर ऊंचाई के अनुसार होगी, स्पेन के ऊपर की ऊंचाई के अनुसार। ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में कौन सा सामान्य रज्जु वक्र के संदर्भ में सत्य नहीं है? ऑप्शन नंबर चौथा क्या है? यह गलत है। आइए आगे बढ़ते हैं। यदि एक समान रज्जु वक्र के किसी बिंदु P पर अभिलंब नियता से Q पर मिलता है तो PQ बराबर है, तो वन बाई रो के बराबर है। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट आंसर है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिए। यदि आपको इस वीडियो में कोई भी आंसर गलत लगे तो आप अपना कमेंट बॉक्स में आंसर बता सकते हैं। यह video B A second year fourth semester mathematics B S C mathematics वालों के लिए है, उनका आंसर की है, यानी bsc maths का आंसर की है। तो धन्यवाद, चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।